मित्रों कहते हैं कि भगवान शिव के लिए ना तो कोई देव है और ना ही कोई दानव ना कोई बड़ा है ना कोई छोटा ना तो कोई अधिक प्रिय है ना कम वो सब को एक समान रूप से देखते हैं अगर कोई राक्षस भी उनकी भक्ती करता है तो शिव उसे भी अपने भक महाशक्तियां हमेशा आपके साथ रहती हैं, आपकी रक्षा करती रहती हैं, आपके कारियों को बनाती रहती हैं, और हर एक मुसीबत जो आपको हानी पहुचाएं, उससे आपको दूर रखती हैं. क्योंकि भगवान शिव के साथ 5 ऐसे देवता हैं जो उनसे हमेशा जुड़े रहते हैं, जो आपकी हमेशा रक्षा करते हैं, जो भी भगवान शिव की भक्ती करने लगता है या निरंतर उनका नाम लेता है, उसके साथ के 5 महाशक्तियां स्वयम चलना शुरू कर देती हैं। और उसे भगवान शिव के साथ साथ महाशक्ती के रूप में इन पांच देवताओं का साथ भी मिल जाता है। सबसे पहले महाशक्ती के रूप में जो देवता आपका साथ देते हैं वो काल भैरव हैं। काल भैरव भगवान शिव के रूद्र रूप हैं। और भगवान काल भैरव उनकी हर समय रक्षा करते हैं। जिसके साथ स्वयम भगवान काल भैरव हो। उसे भला किस बात की चिंता जो दूसरी महाशक्ती आपके साथ होती है। वह हैं नंदी जी नंदी जी भगवान शिव के बहुत करीब हैं। और शिव जी की सेवा में सदैक ततपर रहते हैं, नंदी जी की शक्ति असीम मानी जाती है, इसका अनुमान आप इसी बात से लगा सकते हो कि नंदी जी देवों के देव महादेव को भी अपने कंधे पर बैठा लेते हैं, जो भगवान शिव की पूजा या उनको निरंतर स्म करता है, स्वयम नंदी जी उनका रक्षन करते हैं, और उन्हें सभी मुसीबतों से बाहर निकालते हैं, और सबसे बड़ी बात नंदी जी भगवान शिव के भक्तों की प्रार्थना, शिव जी तक जल्दी ही और जरूर पहुँचाते हैं, जिससे भगवान शिव के भक्तो प्रचंड रूप को देखकर बुरी तरह भयभीत हो गया था और वीरभदर के हाथों मारा गया था भगवान शिव की पूजा करने से आपको स्वयम वीरभदर जी का रक्षन प्राप्थ होता है और वीरभदर आपके जीवन में आने वाली सभी बुरी शक्तियों का नाश कर देते हैं जो चौथी महाशक्ति है उसके आगे कोई भी बुरी शक्ति संकट भय चिंता ये कोई भी टिक नहीं पाते और वो महाशक्ति है हनुमान जी इस कल्युक के समय में जिस भगवान को जल्दी प्रसंड करके उनकी क्रिपा पाई जा सकती है वो हनुमान जी ही है जिस किसी को भी हनुमान जी की क्रिपा प्राप्थ हो जाती है उसके जीवन के सारे कष्ट धीरे धीरे खत महोने लगते हैं मन का भय खत महोने लगता है चिंता खत महोने लगती है और वो निडर और मजबूत बन जाता है हनुमान जी हर कदम पर उसकी रक्षा करते हैं और उसका साथ देते हैं जो आखिरी महाशक्ति आपका साथ देती है उनका तो बस नाम लेने से ही जीवन सफल हो जाता है प्रभु श्री राम भगवान शिव के इश्ट हैं और शिव सदा श्री राम का नाम जबते रहते हैं उसी तरह भगवान शिव भी श्री राम के इश्ट और एक दूसरे के पूरक हैं जो भी भगवान शिव की पूजा करते हैं या उनका नाम जबते हैं तो अपने इश्ट की पूजा से भगवान श्री राम भी प्रसन्न हो जाते हैं और अपनी कृपा बनाये रखते हैं अगर कोई शिवलिंग पर जल चड़ाते समय श्री राम मंत्र बो तो एक लाइक करके कमेंट में हर हर महादेव लिखना ना भूले जय भूले नात